हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बूंदी के लड्डू। बहुत ही मज़ेदार और डिलीशियस लड्डू बनाएँगे। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बहुत आसानी से बन भी जाएँगे। हमने यहाँ पर एक कप बेसन लिया है, भरकर एक कप हमने यहाँ बेसन लिया है। अब इसमें हम थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हम इसे बैटर तैयार करना है इसका। अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे। बेसन में बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। इसी तरह से हमें पानी ऐड कर करके इसका बैटर तैयार करना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा बैटर तैयार हो गया है। बैटर ना ही हमारा ज़्यादा पतला है और ना ही गाढ़ा। देखिए इस तरह से हमने बैटर तैयार किया है। बिल्कुल यही क्वांटिटी चाहिए हमें बैटर की। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा बैटर तैयार हो गया है। अब हमने एक पैन लिया है, ऑयल हमारा गर्म हो गया है। हमने बैटर को एक कप में लिया है और इस तरह से हमें बैटर की पापड़ी तैयार करनी है। देखिए इस तरह से आप किसी भी तरह से डाल सकते हैं, कोई शेप ज़रूरी नहीं है, सिर्फ हमें पापड़ी ही बनानी है इसके। बैटर हमें पतला रखना है जिससे हमारी पापड़ी कड़क हो जाए, एकदम मुलायम नहीं होनी चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, एक साइड से हो गया, हम पलट देते हैं इसको। गैस का फ्लेम है बिल्कुल मीडियम रखना है, नहीं तो ये कलर चेंज हो जाएगा इनका, क्योंकि हमें कलर ज़्यादा चेंज नहीं करना इसका। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी तरह से हो गई। अब इसको हम निकाल लेते हैं और इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। सारी हमारे इसी तरह से तैयार की है। अब हम इसको इस तरह से तोड़कर इसको हम मिक्सी में पीस लेते हैं। दरदरा पीसना है हमें, पाउडर नहीं बनाना है इसका। देखिए फ्रेंड्स, हमने पीस लिया है, बिल्कुल इस तरह से दरदरा बनाया है। ज़्यादा बारीक नहीं करना क्योंकि ज़्यादा बारीक हो जाएगा तो पाउडर की तरह लगेगा। देखिए इस तरह से हमने बिल्कुल मोटा मोटा दरदरा किया है। देखिए अब हमने एक पैन लिया है, एक कप हमने इसमें चीनी ऐड करेंगे और आधा कप हम इसमें पानी ऐड करेंगे। चाशनी तैयार करनी है हमें। आधा कप पानी, इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। एक छोटी चमची हम इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। ज़्यादा जर्दा का रंग नहीं डालना, थोड़ा ही फूड कलर ऐड करेंगे हम इसमें। देखिए फ्रेंड्स, ऐड कर दिया इसकी। इसको हम अच्छी तरह से चलाएँगे क्योंकि हमें चाशनी तैयार करनी है इसके बहुत ही अच्छी तरह से। फ्रेंड्स, अगर आपके पास हरी इलायची का पाउडर है तो वो ऐड कर दीजिएगा, मेरे पास नहीं था तो मैंने चार हरी इलायची ऐड कर दी है। बाद में हम निकाल देंगे इसको। अच्छी तरह चलाएँगे इसको। हमें गाढ़े चाशनी तैयार करनी है, चलाते रहना है। देखिए फ्रेंड्स, चाशनी हमारी लगभग तैयार होने वाली है बस। देखिए फ्रेंड्स, चाशनी हमारी बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें जो हमने बैटर बनाया था वो ऐड कर देते हैं।
ऐड कर दिया हमने इसमें, अच्छी तरह से चलाएँगे जिससे चाशनी में अच्छी तरह से मिल जाए। फ्रेंड्स, ये बहुत ही मज़ेदार लड्डू बनकर तैयार होंगे, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इसको हम चाशनी में। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखना है और लो फ्लेम पर ही पकाना है। एक टी स्पून हम इसमें देसी घी ऐड करेंगे। एक चमची भर के हम इसमें देसी घी ऐड करेंगे। अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे हम। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर खरबूजे वाली गिरी ली है, वो ऐड कर देते हैं। देखिए, ऐड कर दिए हमने। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इसको हम बैटर में, जिससे सारी गिरियाँ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए लड्डू वाले बैटर में। और अच्छी तरह से इसको हम पकाएँगे जब तक कि चाशनी सारी ख़त्म ना हो जाए और बैटर हमारा अच्छी तरह से फूल ना जाए। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी तरह से बैटर तैयार हो गया है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं, फिर हम इसके लड्डू बनाएँगे। देखिए फ्रेंड्स, बैटर हमारा बहुत ही अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। अब हम इसको लड्डू की शेप देते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही मज़ेदार बने हैं और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, तब भी मन हो तभी बनाकर खाइएगा आप। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ Shibu kitchen को फॉलो कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, मज़ेदार से हमारे लड्डू बनकर तैयार है। बूंदी बूंदी के लड्डू बहुत ही आसानी से घर पर ही तैयार किए हमने। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही मज़ेदार बनेंगे।